Hello guys welcome to my channel आज हम डिस्कस करेंगे अपनी नेक्स्ट defination जो कि हमारी gamak की। तो देखते हैं हम अपने टॉपिक को, gamak की परिभाषा और उसके प्रकार। gamak शब्द संस्कृत भाषा के गम धातु से लिया गया है। मतलब गम धातु होती है जो हमारी संस्कृत में, उससे ये शब्द लिया गया है, जिसका अर्थ होता है चलना। तो जब हम स्वरों को गंभीरता पूर्वक गाते हैं तो वह gamak कहलाता है। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि gamak ग से शुरू होता है वर्ड और गंभीरता पूर्वक जब हम स्वरों को गंभीरता पूर्वक गाते हैं तो उसे क्या कहते हैं हम? gamak कहलाता है। संगीत रत्नाकर एक ग्रंथ है जिसमें पंडित सारंग देव जी लिखते हैं कि स्वरों के, के ऐसे कंपन को gamak का नाम दिया गया है जिसे गाने से मानव का चित्र सुख की अनुभूति करता है। मतलब हमारे पंडित सारंग देव जी हमें बताते हैं कि स्वरों के ऐसे कंपन, मतलब ऐसे स्वरों को gamak का नाम दिया गया है जिसको अगर कोई गाए तो उसके हृदय को क्या हो, सुख की अनुभूति हो, उसके हृदय को सुख की अनुभूति हो। तो gamak को गाने के लिए गायकों को हृदय का जोर लगाना पड़ता है। क्यों? क्योंकि स्वरों को हमें गंभीरता पूर्वक गाना होता है, बहुत ज्यादा जोर लगा के गाना होता है, तो मतलब हृदय का जोर उन्हें लगाना पड़ता है। हमारे संगीत में gamak के पंद्रह प्रकार बताए गए हैं, जिनमें से कुछ निम्नलिखित हैं। आप इनमें से कोई भी दो चार नाम अच्छे से याद कर सकते हो, मैं आपको बता देती हूँ। आंदोलित gamak, प्लावित gamak, लीन gamak, सफूरित gamak, उत्सालित gamak, कंपित gamak, मिश्रित gamak, आहत gamak, नामित gamak, मुद्रित gamak इत्यादि। आप इनमें से कोई भी चार नाम आसानी से याद कर सकते हो। अतः हम कह सकते हैं कि शास्त्रीय संगीत में gamak का बहुत अधिक महत्व है, क्योंकि शास्त्रीय संगीत में gamak के बिना रागों की सुंदरता नहीं बढ़ती। मतलब अगर हम gamak को यूज ना करें तो हमारे रागों की सुंदरता नहीं बढ़ती और gamak ध्रुपद आदि में प्रयोग किया जाता है। तो मैं होप करती हूँ आपको gamak की परिभाषा और उसके प्रकार अच्छे से समझ आए होंगे। तो जरूर इस वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। Thank you.